फ्रेंच पिंक कलेयि पाउडर ये जो कलेयि है ये आपकी स्किन में ओईलनेस को खतम करती है पिंपल्स की प्रॉबल्म है या आपकी त्राइ स्किन है यृज़। को बहुत जादा रिफ्रेश करता है ग्लोइंग बनाता है तो इस समर में आप इसका यूज़ कर सकते हैं और ये जो है मैं एल्फ गूटनेस का यूज़ कर रही हूँ बिना किसी केमिकल्स के बिना किसी एनिमल टेस्टेट के है और ये बहुत ही बैनिफिशल है इसके मैं तीन ऐसे फेस मास्क यूज़ कर रहे हूँ तीनों मेंसे कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं स्पैशली समर्स के लिए तो पहला फेस मास्क बनाते हैं जिसके लिए मैं ले रही हूँ या पर एक चमच फ्रेंच पिंक क्ले पाउडर अब इसमें एड़ कर रही हूं है दही दो चमच दोनों को हमचे से मिक्स कर देंगे और यह हमारा बहुत ही इजी सा फेस मास्क बनकर रेडी है आपकी ओईली स्किन है ड्राय स्किन है संसिटिफ स्किन है कॉंबिनेशन स्किन है आप कोई सी भी स्किन वाले हैं आप इजी इसको यूज कर सकते हैं क्योंकि यह जो पाउडर है अगर संसिटिफ स्किन है जो बहुत ज़ादा आपको इसा पाउडर यूज नहीं कर पाते हैं इरिटेशन हो जाता है तो भी आप इसको यूज कर सकते हैं और आपकी स्किन को जो है यूथफुल बनाता है, यंगर बनाता है, पोर्स जो है उनको टाइटन करता है, स्किन को ब्राइटन करता है, इसमें होता है कॉपर जो आपकी स्किन को डे बाई डे ब्राइट बनाता है, फ्रेश बनाता है, तो इसको जो है हम अपलाई कर लेंगे नेक में अपने फेस में और इसका जो है सूखने का वेट करेंगे उसके बाद जो है हम ठंडे पानी से वाश कर लेंगे इस फेस मास्क को आप हफते में तीन बार इस्तिमाल करें अच्छे रिजल्ट के लिए पहले ही यूज में आपको बहुत अच्छा सुपर्ब रिजल्ट मिलेगा तो नेक्स फेस मास्क बनाते हैं जिसके लिए मैं अगेन ले रही हूँ एक चमच फ्रेंच पिंक ली अब मैं इसमें एड़ कर रही हूँ आधा चमच या आधे से थोड़ा सा कम यहाँ पे देखिये मैं क्वांटिटी कितनी एड़ कर रही हूँ यहाँ पे मैं एक और चमच रोजवाटर का एड़ किया था आपको रोजवाटर दो चमच एड़ करना है और आधा चमच एड़ करना है एपल साइडर विनेगर आप जिनकी ऑईली स्किन है वो यह वाला फेस मास्क यूज़ कर सकते हैं आपकी स्किन के जो पोर्स है उनको टाइटन करेग पिंपल्स की प्रॉब्लम है तो उसके लिए बेस्ट है ये फेस मास्क इसे भी आप हफते में दो बार इस्तिमाल करें अच्छे रिजल्ट के लिए और जब ये सूख जाया तब इसे ठेंडे पानी से आप वाश कर लीजिए पहले ही यूज में आप खुद दिफ्रेंस देख जबरेंस में करूंगैं थोड़ा सा वाइलल तर्मरिक बिल्कुल थोड़ा सा एट किया है मैंने दो चुठी इसके बाद एक चमच ऐलोवेरा जल मैंने एलोवेरा जल थोड़ा सा और भी एड़ किया था बाद में जितना इसे मिक्स करने के लिए लगए आप उतना एड़ क सकिन में टैनिंग की प्रॉब्लम है डलनेस की प्रॉब्लम है तो आप इस face mask को यूज कर सकते हैं बहुत अच्छा result मिलेगा इस face mask को आप हफ़ते में अच्छा करें आप चाहें तो एक दिन छोड़के भी आप इस face mask को इस्तहिमाल कर सकते हैं और अगर आपके पास fresh aloe vera gel है तो आप वो भी डाल सकते हैं तब वो और भी जादा आपके लिए benefit होगा इसे भी आप जो हैं लगाएंगे अपने पूरे face पर और neck पर सुखने का wait करेंगे उसके बाद wash कर लीजे आपको तीनों में से जो भी आपकी skin type के according हो use कर सकते हैं या तीनों ही best है कोई भी skin वाला इसे use कर सकता है तो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like कर दीजे चैनल को subscribe सरूर करते हैं